Hello प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं डॉक्टर सुशील आपका Physics May I Help You channel पे तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं पिछले बाईस सालों से टीचिंग कर रहा हूं और मुझे पूरा विश्वास है कि आपकी Physics से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होंगी उनको दूर करने में आपकी पूर्ण रूप से हेल्प कर पाऊंगा। आजकल हम कर रहे हैं क्लास टेंथ की Physics को, जिसके अंतर्गत हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर चौदह, जो कि है ऊर्जा के स्रोत। और पिछली क्लास में हमने समझाया था कि ऊर्जा क्या होती है और ऊर्जा का उत्तम स्रोत क्या है, इन बातों पर हमने चर्चा करी थी। साथ ही वहां हमने ईंधन के बारे में भी चर्चा करी थी। आज वहीं से हम आगे टॉपिक को कंटिन्यू कर रहे हैं। यार आज का हमारा टॉपिक है ऊर्जा के परंपरागत स्रोत, सोर्स, यानी कि कन्वेंशनल source of energy. परंपरागत स्रोत का अर्थ है कि जिनको हम पुराने समय से इस्तेमाल कर रहे हैं, एक पीढ़ियों दर पीढ़ियां जिनका हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसे स्रोतों को हम परंपरागत स्रोत कहते हैं। और आप जानते भी हैं परंपरागत स्रोत क्या होते हैं। जब हम ऊर्जा के स्रोत के रूप में जब हम कहते हैं हम लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, हम कोयले का इस्तेमाल कर रहे हैं, हम आ, कह सकते हैं कि गोबर के उपलों का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यह हमारे ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं। और इसी के साथ हम आगे जोड़ देते हैं कि जो हमारा जीवाश्म ईंधन है वह भी हमारा परंपरागत स्रोत ही है। तो किस किस के बारे में हमने बात करी? परंपरागत स्रोत क्या हो गए? जैसे उपले हो गए, कोयला हो गया और लकड़ी हो गई। और इसी के साथ में अब हम चर्चा कर रहे हैं जिसे हम कहते हैं जीवाश्म ईंधन। जीवाश्म ईंधन, जीवाश्म ईंधन जिसकी हमने पिछली बार भी चर्चा करी थी, जिसको हम फॉसिल फ्यूल्स कहते हैं। जीवाश्म ईंधन क्या हुआ? जीवाश्म ईंधन का अर्थ है पृथ्वी के नीचे दबे हुए वह ईंधन जो कि लंबे समय से लंबे समय तक किसी क्रिया के दौरान, किसी रासायनिक क्रिया के द्वारा तैयार होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? जीवाश्म ईंधन कहते हैं। अब बात आती है जीवाश्म ईंधन किन चीजों से बनते हैं। जीवाश्म ईंधनों का निर्माण होता है कि प्राचीन समय पर या बहुत पहले जो पृथ्वी की सतह पर पेड़ पौधे रहे होंगे, जो पृथ्वी की सतह पर जंतु रहे होंगे, उन किसी कारण से जब यदि वो जमीन के नीचे दब जाएं, अब जब वो जमीन के नीचे दबेंगे तो क्या होगा? देखिए, जमीन के नीचे दबने के कारण उनका उच्च दाब, उच्च ताप पर और कुछ रासायनिक क्रियाओं के द्वारा उनका अपघटन होना शुरू हो जाता है। और वह अपघटन क्योंकि वायु की ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, इसलिए हम कह देते हैं वो धीरे धीरे ईंधन के रूप में, या आप कह सकते हैं जो बड़े बड़े हमारे पेड़ पौधे होते हैं वो कोयले के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। इसके अलावा जो छोटे छोटे पौधे होते हैं या जो हम कह सकते हैं जीव जंतु जो होते हैं वह परिवर्तित हो जाते हैं पेट्रोलियम पदार्थों के रूप में।
तो मुझे लगता है आपको जीवाश्म ईंधन के बारे में पूरी जानकारी आ गई होगी कि जीवाश्म ईंधन से तात्पर्य उस प्रकार के ईंधन से है जो कि पृथ्वी की सतह के नीचे बहुत अधिक गहराई पर हमको क्या मिलता है, प्राप्त होता है। और ये बहुत अधिक गहराई पर इसलिए प्राप्त होता है कि हम कहते हैं क्योंकि पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक घटनाएं घटित होती रहती हैं, तो कभी पृथ्वी की सतह पर उपस्थित जो पेड़ पौधे होते हैं, जीव जंतु होते हैं, वह किसी प्राकृतिक आपदा के कारण जब जमीन के नीचे दब जाते हैं तो उनका अपघटन होना शुरू होता है उच्च दाब तथा ताप पर। और हम कह सकते हैं कुछ रासायनिक क्रियाएं होती हैं, कुछ हम कह कह सकते हैं कुछ बायोलॉजिकल ऐसी क्रियाएं होती हैं कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में धीरे धीरे जब उनका अपघटन होता है, और इस प्रोसेस में लंबा समय लग जाता है, कई वर्षों का समय लग जाता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि जब लंबा समय लगने के बाद वह पदार्थ परिवर्तित हो जाते हैं कोयले के रूप में। जैसा मैंने आपको बताया, बड़े बड़े जो पौधे होते हैं, बड़े बड़े जो पेड़ होते हैं, वो कोयलों में परिवर्तित हो जाते हैं। जो छोटे पौधे होते हैं और जीव जंतु होते हैं वो किस में परिवर्तित हो जाते हैं, पेट्रोलियम पदार्थों के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। तो इसको हम नाम देते हैं जीवाश्म ईंधन, यानी कि फॉसिल्स फ्यूल्स। तो मुझे लग रहा है ये बात आपको समझ में आ गई होगी फॉसिल्स फ्यूल्स के बारे में। अब फॉसिल्स फ्यूल्स का मूल स्रोत क्या है? जीवाश्म ईंधन का मूल स्रोत, इसका जो मूल स्रोत माना गया है वो माना गया है सूर्य को। अब आप सोच रहे होंगे कि जमीन के नीचे है, आखिर फिर इसका मूल स्रोत सूर्य कैसे है? देखिए, पृथ्वी पर ऊर्जा का जो परम स्रोत माना गया है प्रारंभ से ही उसको सूर्य को ही माना गया है, क्योंकि सूर्य के ऊर्जा को ही प्राप्त करके चाहे मनुष्य हो, चाहे जीव जंतु हो, चाहे पेड़ पौधे हो, इन सब में वृद्धि होती है। हम पेड़ पौधे की बात करें जो हमारे ऊर्जा के मुख्य स्रोत हैं, जो हमारे भोजन के मुख्य स्रोत हैं, तो आप देखते हो पौधे अपना भोजन कैसे तैयार करते हैं। पौधे की पौधे की एक छोटी सी पत्ती भी अपना भोजन प्राप्त करने के लिए सूर्य पर निर्भर है। तो सूर्य के द्वारा ही पेड़ पौधे अपना भोजन प्राप्त करते हैं और उन पेड़ पौधों के द्वारा जीव जंतु अपना भोजन प्राप्त करते हैं, मनुष्य अपना भोजन प्राप्त करता है। और हम कह सकते हैं कि इसी कारण से जो प्राचीन समय पर भी पेड़ पौधे रहे होंगे, जीव जंतु रहे होंगे, उन्होंने भी अपना जो भोजन प्राप्त किया होगा वह कहीं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में कहीं ना कहीं सूर्य उसका क्या रहा होगा, स्रोत रहा होगा। और चूंकि वे सब चीजें सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करके, सूर्य से भोजन प्राप्त करके, किसी प्राकृतिक आपदा के कारण जमीन के नीचे दब करके जीवाश्म ईंधनों के रूप में परिवर्तित हो गए, लेकिन फिर भी हम कहेंगे कि उनका जो मूल स्रोत है वो क्या है, सूर्य ही है। तो मुझे लग रहा है ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि सूर्य क्या है, ऊर्जा का परम स्रोत है। अब यहां पर हम ये देखते हैं कि कौन कौन से आखिर हमें पदार्थ प्राप्त होते हैं जीवाश्म ईंधन के रूप में। तो पहले हम चर्चा कर रहे हैं सबसे पहले कोयले की। कोयला क्या कैसा पदार्थ है? देखिए, कोयला एक ऐसा हम कह सकते हैं पदार्थ है जिसमें कोयला है तो इसमें क्या है, हाइड्रोकार्बन से, यानी कि क्या उपस्थित है कोयले में, कार्बन है, मुख्य रूप से कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन इन सब का क्या होता है, मिश्रण होता है, इन सब का मिश्रण होता है कोयले में। ये सब मिश्रित रूप में क्या रहते हैं, कोयले में उपस्थित रहते हैं। अब कोयले को, कोयले की एक खास बात यह है कि बाकी सारे ईंधनों को जमीन से निकाल करके कुछ उसको परिष्कृत किया जाता है, कुछ प्रोसेसिंग की जाती है और तब उसका ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है। लेकिन कोयला एक ऐसा, हम कह सकते हैं जीवाश्म ईंधन कह लीजिए, परंपरागत ईंधन कह लीजिए, कि जिसको हम सीधे पृथ्वी से निकाल करके सीधे ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं और करते भी हैं। डिफरेंट जो हमारी इंडस्ट्री है वह पृथ्वी के नीचे से जैसे ही कोयला निकलता है फिर उसको विभिन्न ट्रांसपोर्ट के थ्रू उन फैक्ट्रियों पर पहुंचाया जाता है जहां पर वो कोयले का उपयोग करके विभिन्न प्रकार की मशीनों को चालन में उसका उपयोग करते हैं उस ऊर्जा का। तो कोयला हमने कहा क्या है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन का मिश्रण है और इसको सीधे हम उपयोग में ला सकते हैं। अब कोयले में कुछ परेशानियां भी हैं। कोयले की यह तो ठीक है कि जो इसकी ऊर्जा होती है, जैसे हमने आपको बताया था कोयला दो प्रकार का होता है। एक तो हमारा सीधे होता है कास्ट कोयला जो लकड़ी से तैयार किया जाता है और जिसकी हमने आपको बताया था कि जो एनर्जी वैल्यू जो उसकी होती है वो तैंतीस किलो जूल के लगभग होती है, जबकि जो सामान्य कोयला जो होता है उसकी वैल्यू जो होती है पच्चीस से तीस किलो जूल के किलो जूल पर ग्राम के लगभग होती है। यह हमने आप पे आपसे पिछली वीडियोज में इस बारे में चर्चा करी थी। तो कोयले में को जब जलाते हैं तो हमें ऊर्जा तो अच्छी मिलती है, लेकिन इसका एक नुकसान ये है कि इससे कुछ विषैली गैसें भी निकलती हैं। विषैली गैसें कौन सी, जैसे carbon dioxide, carbon monoxide, monoxide, sulphur के ऑक्साइड ऑक्साइड सल्फर के ऑक्साइड। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। इसके अलावा जब कोयला जलता है तो अंत में कुछ राख भी रह जाती है। जैसे लकड़ी को जलाते हैं तो फिर कोयले में परिवर्तित होता है, फिर वो राख बन जाती है। तो ये सब जो चीजें हैं यहां से यहां तक की, यह सब हमारे पर्यावरण के लिए क्या है, नुकसानदायक है। ये जो गैसेस निकल रही हैं ये हमारे पर्यावरण के लिए नुकसानदायक है। लेकिन फिर भी इंडस्ट्री में बहुतायत इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये ऊर्जा का अच्छा स्रोत है। लकड़ी को यदि जलाएं और कोयले को यदि लकड़ाएं जलाएं तो कोयले की जो एनर्जी वैल्यू है वो लकड़ी से काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए लकड़ी के बजाय इंडस्ट्री में कोयले को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है। तो तो हम इतना तो अब हम समझ गए कि कोयले जहां इंडस्ट्री के लिए काफ़ी अधिक लाभदायक है, लेकिन यह क्या कर रहा है, प्रदूषण भी काफ़ी कर रहा है। तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, परिष्कृत करके एक ऐसी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं कि जिसका उपयोग किया जाए तो कम प्रदूषण उत्पन्न हो। और कोयले को यदि एक विधि होती है जिसे हम कहते हैं भंजक आसवान विधि, क्या नाम बताया हमने, कोयले का भंजक आसवान, भंजक आसवान जिसे इंग्लिश में डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन कहा जाता है, का भंजक आसवान कर उसे कोक में कन्वर्ट कर दिया जाता है, कोक में परिवर्तित किया जा सकता है। और जब हम कोयले को किस में परिवर्तित कर दें, कोक में परिवर्तित कर देते हैं, तो कोक की क्या खास बात होती है कि इस कोक में लगभग अट्ठानवे परसेंट कार्बन होता है। इसका अर्थ है इसको जलाने पर हमें ज्यादा ऊष्मा प्राप्त होती है, ज्यादा ऊर्जा प्राप्त होती है अपेक्षाकृत किसके, कोयले के। सेकंड बात यह आती है कि आखिर ये भंजक आसवान क्या हुआ। भंजक आसवान का अर्थ होता है कि यदि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में इस कोयले को तेजी से गर्म किया जाए तो इसके अंदर जितने भी वाष्पशील पदार्थ होते हैं वो सारे के सारे बाहर निकल जाते हैं। और जब सारे वाष्पशील पदार्थ बाहर निकल जाते हैं तो क्या हो जाता है, जो कोयला होता है वो कोक में परिवर्तित हो जाता है। और हमने कहा क्योंकि इसमें अट्ठानवे परसेंट कार्बन रहता है तो इसकी जो हम कह सकते हैं एनर्जी वैल्यू है, यानी कि इसके एकांक द्रव्यमान को जलाने पर जो ऊष्मा निकल रही है वो कोयले की अपेक्षा ज्यादा होती है। इसलिए हम क्या करते हैं, कोक का इस्तेमाल करते हैं। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट बात कोक की एक और होती है कि इसके द्वारा इस प्रकार की विषैली गैसें और राख जो कि हमारे पर्यावरण के लिए नुकसानदायक है, इस प्रकार की गैसें तथा राखें नहीं निकलती। अब बात आती है कि कोयले का उपयोग क्या है। यदि हम कोयले के उपयोग की बात करें तो पहले तो हम जानते हैं कि सर्दियों में घरों में कमरों को गर्म करने के लिए हम कोयले का उपयोग करते हैं। इसके अलावा आप देखते हैं बहुत से लोग भोजन बनाने के लिए भी कोयले का उपयोग करते हैं। इसके अलावा जितनी भी इंडस्ट्रियां होती हैं, मैक्सिमम इंडस्ट्रियों में हम ऊर्जा को उत्पन्न करने के लिए, ऊष्मा को उत्पन्न करने के लिए कोयले का उपयोग किया जाता है। और अभी भी भारत में जितने भी विद्युत संयंत्र हैं, यानी कि जिनसे हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, जो विद्युत का उत्पादन करते हैं, उनमें मैक्सिमम जगह अभी भी हम किसका उपयोग करते हैं, कोयले का ही उपयोग करते हैं। तो किस प्रकार कोयले का उपयोग करके हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं, विद्युत को उत्पन्न करते हैं, इसकी चर्चा हम इसी चैप्टर में आगे के टॉपिक्स में करेंगे। और मुझे लगता है उपयोग आपको समझ में आ गए होंगे, तो आप इसको एक बार नोट कीजिए, फिर हम आगे से कंटिन्यू करेंगे। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने समझा कि ऊर्जा के जो हमारे परंपरागत स्रोत होते हैं उनमें हमने पहले पे चर्चा करी जो कि हमारा था कोयला। अब इसी कड़ी में जो हमारा दूसरा परंपरागत स्रोत आता है ऊर्जा का, वह हमारा होता है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम एक हम कह सकते हैं एक ऐसे पदार्थ को कहते हैं जो कि जमीन के नीचे से निकलता है, चट्टानों के बीच से। यह चिपचिपा होता है, बदबूदार पदार्थ होता है। और इसको पेट्रोलियम कहने का क्या कारण है, इसमें दो शब्द आते हैं हमारे, एक आता है पेट्रा, दूसरा आता है ओलियम।
ये दो शब्दों से मिलकर के बना है। पेट्रा का अर्थ जहां होता है, हम कह सकते हैं चट्टान कह लीजिए या शैल कह लीजिए। पेट्रा का अर्थ हो गया शैल और ओलियम का अर्थ होता है तेल। तो पेट्रोलियम का अर्थ हो गया कि एक ऐसा ऑयल, एक ऐसा तेल जो कि शैलों के बीचों से, चट्टानों के बीच से हम प्राप्त करते हैं, इस प्रकार के तेल को हमने कहा कहा पेट्रोलियम पदार्थ कहते हैं। अब पेट्रोलियम में क्या क्या चीजें होती है, जब आखिर ये निकलता कहाँ से, पहले तो ये बात है। तो अभी हमने बताया कि जमीन के बहुत नीचे चट्टानों के बीच में यह क्या होता है, फंसा हुआ रहता है, ट्रैप्ड होता है। तो वहां से क्या करते हैं, इन पेट्रोलियम पदार्थों को निकाला जाता है। और जब इनको इनकी प्राकृतिक अवस्था में निकाला जाता है तो इसमें इसको हम सीधे ही ऐसा नहीं है कि गाड़ियों में इसका उपयोग कर पाए, पहले इसको कुछ परिष्कृत किया जाता है। तो परिष्कृत करने से पहले जो इसकी प्राकृतिक अवस्था होती है, उस प्राकृतिक अवस्था में इसके अंदर जल भी होता है, जल भी होता है, लवण भी होते हैं। इसके अलावा आप कह सकते हैं ठोस, द्रव, गैस, अलग अलग प्रकार की चीजें क्या होती है इसके अंदर मिक्सअप होती है, मिली हुई होती हैं। और मुख्य रूप से हम कह सकते हैं कि जो इसके अंदर रहते हैं हाँ पेट्रोलियम पदार्थ, तो आप ये तो जानते ही होंगे, इसमें मुख्य रूप से होता है हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन, और इस प्रकार के पदार्थ क्या होते हैं इसमें होते हैं। निकालने का प्रोसेस क्या है इसको जमीन के भीतर से, जमीन के भीतर से इसको निकालने का प्रोसेस ये है कि जिस स्थान पर वैज्ञानिक अपने सर्वे के आधार पर यह समझते हैं कि जमीन में किस स्थान पर पेट्रोलियम पदार्थ होंगे, फिर वहां पर क्या करे जाते हैं, बहुत गहरे गहरे गड्ढे खोदे जाते हैं, सुरंगें कह सकते हैं आप। तो इनको हम नाम देते हैं कुएं। आपने नाम सुना होगा तेल कुएं का, जो हमारे सऊदी अरब की जो कंट्रीज होती हैं, अरब कंट्रीज, इनकी तरफ तेल के ज़्यादा कुएं मिलते हैं, मतलब तेल के वहाँ पर क्या है, ज़्यादा संसाधन है, ज़्यादा प्राकृतिक स्रोत है। तो वहाँ पर क्या किया जाता है, ज़मीन की सतह से नीचे की ओर एक गहरा गड्ढा किया जाता है जिसे हम तेल कुएं कहते हैं। और तेल कुएं तब तक करते रहते हैं जब तक कि जिस चट्टान के बीच में ये तेल उपलब्ध होता है, जब तक हम वहाँ पर उसको क्या कर दें, खुदाई करके वहाँ तक ना पहुँच जाए। अब जब हम ऐसा कार्य करते हैं कि खुदाई करके उन चट्टानों तक पहुंचते हैं जिनके बीच में पेट्रोलियम पदार्थ होते हैं, तो सबसे पहले उस स्थान पे फंसी हुई रहती है प्राकृतिक गैस, या जिसे हम कहते हैं पेट्रोलियम गैस। तो क्या होती है, सबसे पहले क्या होती है वहां पर, पेट्रोलियम गैस, या आप प्राकृतिक गैस भी कह सकते हैं, पेट्रोलियम गैस तथा प्राकृतिक गैस। तो जब जैसे ही हम वहां पर गड्ढा खोदते हैं तो सबसे पहले निकलती हैं ये पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसें निकलना शुरू हो जाती हैं। जब ये गैसें निकलती हैं तो काफी लंबे समय तक यही निकलती रहती हैं। फिर इनके साथ साथ क्योंकि दाब क्या हो जाता है नीचे की ओर, उच्च दाब होता है, तो नीचे की ओर बाद में इन गैसों के साथ साथ ये पेट्रोलियम पदार्थ के जो ये चिपचिपा पदार्थ होता है ये भी बाहर निकलना प्रारंभ हो जाता है। तो लंबे समय तक ये स्वतः ही बाहर निकलता रहता है और उसके बाद जब दाब कम हो जाता है तो ये अपने आप निकलना बंद हो जाता है। उस अवस्था में जो हमारे काम करने वाले जो इंजीनियर्स होते हैं वो वहाँ पर पंप लगा करके पंपों की सहायता से उन चट्टानों के बीच से इस ऑयल को खींच करके क्या कर लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं। और इस प्रकार से हम क्या करते हैं, इसका उपयोग करते हैं। लेकिन यह ऐसा पदार्थ है, ये जो पेट्रोलियम पदार्थ हमारे निकलते हैं इनको सीधे ही उपयोग में नहीं ला सकते। तो इसको पहले क्या किया जाता है, आसवन विधि से आसवन विधि से इसको परिष्कृत किया जाता है, परिष्कृत किया जाता है। जब परिष्कृत किया जाता है तो इसमें से क्या क्या निकलते हैं, एक प्राकृतिक गैस, हम कह सकते हैं पेट्रोलियम गैस निकलती है, पेट्रोलियम गैस निकलती है। दूसरा आप कह सकते हैं पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, केरोसिन, इस प्रकार के हमारे क्या निकलता है, मटेरियल निकलते चले जाते हैं। और इनका आप जानते ही हैं अलग अलग जगहों पर इनका अलग अलग इस्तेमाल किया जाता है ईंधन के रूप में। मुख्य रूप से आप ट्रांसपोर्टेशन में आप कारों में कह लीजिए, ट्रकों में कह लीजिए, वहाँ पर पेट्रोल और डीजल का इस्तेमाल किया जाता है। केरोसिन का हम घर पे यूज़ करते हैं। और एक हाई ग्रेडेड केरोसिन ऑयल होता है, हाई ग्रेडेड मतलब जिसका ग्रेड काफ़ी ऊंचा होता है, उसका इस्तेमाल किया जाता है। जो वायुयान में जो ईंधन होते हैं उनमें भी इन्हीं पेट्रोलियम पदार्थों का क्या करते हैं, हम उपयोग करते हैं। वो केरोसिन ही होता है ऑयल, लेकिन उसका हाई ग्रेडेड होता है, उसको और अधिक परिष्कृत करके विमानों में उसका उपयोग किया जाता है। तो इतनी बात मुझे लग रहा है आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर जरा हम समझते हैं कि ये पेट्रोलियम गैस क्या होती है। पेट्रोलियम गैस, जो पेट्रोलियम पदार्थों को परिष्कृत करके जो हम पदार्थ निकालते हैं तो एक गैस भी उत्पन्न होती है, वह उस गैस को ही हम क्या नाम देते हैं, पेट्रोलियम गैस। और इसमें मुख्य रूप से जो गैस होती है वो होती है ब्यूटेन, मुख्यतः मुख्यतः ब्यूटेन होती है। और इसके अलावा अल्प मात्रा में हमारी होती है एथेन, एथेन और प्रोपेन। ये क्या होती है, अल्प मात्रा में ये उपयोग में लाई जाती है। और इन्हीं पेट्रोलियम गैसेस का हम उपयोग करते हैं घरों में कुकिंग गैस के रूप में। ध्यान हो आपको तो जो हमारी कुकिंग गैस होती है उसको हम कहते हैं L P G. Full form होती है इसकी लिक्विड पेट्रोलियम गैस। ये जो भी गैसें हैं ये सारी के सारी गैसें होती तो गैसीय अवस्था में, लेकिन यदि दाब बढ़ा दिया जाए तो हम क्या करते हैं, दाब बढ़ा करके इन गैसेस को किस में परिवर्तित कर लेते हैं, द्रव अवस्था में परिवर्तित कर लेते हैं। और द्रव अवस्था में परिवर्तित करके हमें क्या लाभ होगा कि हम छोटे से सिलेंडर में ज़्यादा गैस भर पाते हैं। तो इसलिए छोटे से सिलेंडर में गैस को जब हम हाई प्रेशर में डालते हैं तो वो द्रवित हो जाती है और सिलेंडर पे डालने पर वो क्या हो जाती है, कम स्पेस पे ज़्यादा गैस हम संचित कर सकते हैं। हमारे घरों पे सामान्यतः जो घरेलू सिलेंडर होता है उसमें लगभग चौदह किलोग्राम के लगभग ये एल पी जी की गैस भरी हुई रहती है। और आप कभी हिलाएंगे तो आप देखोगे लिक्विड जैसे उसमें क्या आती है, आवाज़ आती है, लेकिन कहीं नोजल यदि जरा सी आप दबाएंगे तो एकदम गैस ही बाहर आती है, लिक्विड बाहर नहीं आता। तो ये तीनों के तीनों जो हमारी गैसें हैं, चाहे वो पेट्रोलियम गैसों में मुख्य रूप से पाई जाने वाली ब्यूटेन हो या अल्प रूप से पाई जाने वाली एथिन तथा प्रोपेन हो, ये तीनों के तीनों ज्वलनशील गैसें हैं। यानी कि इनकी जो हम कह सकते हैं कि एकांक द्रव्यमान में या एकांक आयतन में जो ऊष्मीय ऊर्जा होती है वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है। तो तीनों हमारी कैसे ज्वलनशील गैसें और इन्हीं का हम क्या करते हैं, एल पी जी में उपयोग करते हैं। तो मुझे लग रहा है इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब कभी कभी आपको ध्यान हो तो हमारे जो सिलेंडर्स कभी यदि लीक होते हैं तो वहां पर एक अलग तरीके की स्मेल आती है, तो उसके लिए हम एक अलग गैस का उपयोग करते हैं, वो एक्स्ट्रा डाली जाती है सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको हम नाम देते हैं एथिल मरकेस्टन। एथिल मरकेस्टन ये नाम हो कि हमारी क्या होती है, गैस होती है। इसका मुख्य यूज ये होता है कि इन गैसों को जब लिक्विड फॉर्म में डाला जाता है तो उनके साथ इन इस एथिल मरकेस्टन को इसलिए डाला जाता है कि यदि कहीं कुकिंग गैस कहीं पर लीक हो, एल पी जी कहीं पर लीक हो जाए, तो ये तीक्ष्ण गंध वाली गैस होती है, तो आदमी को एकदम पता चल जाता है कि हमारी गैस क्या हो रही है, लीक हो रही है। और यदि इसको ना डाला जाए तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि हमारी क्या हो, कि जो गैस निकल रही है वो लीकेज हो रही है। और आप जानते हैं ये वाली गैस क्या होती है, काफ़ी डेंजरस भी होती है। तो फिलहाल मुझे लगता है पेट्रोलियम गैस में आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब हम देखते हैं कि आखिर इस एल पी जी के क्या क्या उपयोग हैं, एल पी जी के लाभ क्या क्या हैं। आप देखिए तो इसकी लागत कम है, एक क्या है, लागत कम। दूसरा, एकांक आयतन में जो जो ऊष्मा उत्पन्न करती है, यानी कि इसका जो ऊष्मीय मान है वो ज्यादा है, और कितना है, लगभग पचास किलो जूल पर ग्राम।
इतना मान होता है इसका। और बाकी हम ये ये भी जानते हैं इसकी जो ज्वलन ताप होता है वो भी कम होता है। जैसी नॉब को आप ऑन करके तीली लगाते हैं तुरंत जलने लग जाती है। लकड़ी की तरह नहीं है कि पहले इसको कुछ देर तक गर्म किया जाए, या कोयले की तरह नहीं है कि आप कुछ देर तक पहले कोयले को गर्म करें, कहीं से जला करके घास फूस या कागज जला करके तब वो जलना शुरू हो। ऐसा इसके साथ नहीं है। आप नॉब घुमाइए, जरा सी एक तीली लगाते हैं तुरंत ये क्या होती है, जलना शुरू कर देती है। तो ये क्या होते हैं इसके एल पी जी के बेनिफिट्स हैं। पर इसके कुछ नुकसान भी हैं। इसके नुकसान यदि हम कहें नुकसान क्या क्या हैं, तो एक तो ये मानव जीवन के लिए थोड़ी खतरनाक है, क्योंकि यदि कहीं पर एल पी जी आग पकड़ ले तो इसको बुझाना मुश्किल हो जाता है। दूसरी बात, अत्यधिक ज्वलनशील है, तो कहीं पर यदि थोड़ी सी भी लीकेज कर जाएगी और अगल बगल कहीं पर कोई चिंगारी भी होगी तो ये जल्दी से क्या कर लेती है, चिंगारी से आग इसकी भड़क जाती है। इसलिए कभी भी आप अपने घरों पर जब एल पी जी का यूज़ करते हैं तो इस बात का ध्यान देना चाहिए कि उसके बगल में कोई दूसरे ज्वलनशील पदार्थ न रखे हुए हों। जैसे बहुत से लोग बैटरी रख देते हैं, तो बैटरी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि बैटरी के जो प्लग्स होते हैं वो आपस में कभी कभी टच होकर के स्पार्क प्रोड्यूस करते हैं। यदि उसके बगल में कोई सिलेंडर हो जो कि किसी कारण से लीक कर रहा हो और बैटरी का जो स्पार्क होगा वो क्या कर लेगा, <coughs> सिलेंडर से निकलने वाली जो गैस होगी वो उसको पकड़ लेगी और वहां पर विस्फोट की संभावना है, आग लगने की संभावना है। इसके अलावा सिलेंडर के बगल में ज्वलनशील पदार्थ, जैसे मैंने कहा आ, कोई पेट्रोल या डीजल या आप कह सकते हैं कोई मिट्टी का तेल, इस प्रकार के गैलन्स भी नहीं होने चाहिए, क्योंकि दोनों ज्वलनशील पदार्थ है। बाई चांस किसी कारण से उसने आग पकड़ ली, गैस ने आग पकड़ ली, तो वो पहले ही ज्वलनशील पदार्थ उसके बगल में रखा हुआ है, तो क्या होगा, वहां एक ब्लास्ट हो जाएगा। तो यदि इन बातों का यदि हम ध्यान रखें तो एल पी जी हमारे हम लोगों के लिए काफ़ी अधिक क्या है, लाभदायक भी है। और आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि हम जिन सिलेंडर्स को यूज़ करते हैं वो सिलेंडर कहीं से लीकेज भी नहीं होनी चाहिए। कभी आपको ऐसा लगे कि हम घरों में जो एल पी जी सिलेंडर यूज़ कर रहे हैं वो कहीं से लीकेज है, तो तुरंत हमारी जो गैस एजेंसी होती है उसको फ़ोन करके इस बात की जानकारी देनी चाहिए, जिससे कि वो आकर के जो भी उसके लीकेज के जो कारण है उसको दूर कर दे या आपका सिलेंडर चेंज कर दे। साथ ही आपको गैस के जो पाइप्स होते हैं जो सिलेंडर से लेकर के चूल्हे तक ले जाते हैं, उन पाइप्स का भी ध्यान रखना चाहिए कि वो कहीं से कटे फटे हुए ना हो। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए छः महीने, साल, दो साल के बाद आप यदि कहीं पर भी थोड़ी सी दरार या कुछ आप उसमें फॉल्ट देखें तो तुरंत उसको चेंज कर दें, क्योंकि एल पी जी जितनी अधिक सुविधाजनक है हम लोगों के लिए उतनी ही अधिक ये खतरनाक भी है यदि हम इसमें कुछ प्रिकॉशन ना लें। तो प्यारे बच्चों, मुझे लगता है आपको ये पेट्रोलियम पदार्थ के बारे में जानकारी हो गई होगी। आप इसे फटाफट नोट कीजिए, फिर हम अगला शुरू करेंगे जो कि हमारी प्राकृतिक गैस। तो अभी हमने परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों के संदर्भ में दो बातों पर चर्चा करी। एक हमने पहला करा था कोयला और दूसरा हमने करा था पेट्रोलियम। अब हम तीसरे बिंदु पर चर्चा कर रहे हैं जिसको कि हम कहते हैं प्राकृतिक गैस। हमने बताया था जब पेट्रोलियम पदार्थ जब हम प्राप्त करते हैं तो जमीन से कई गहराई पर चट्टानों के बीच में वो पेट्रोलियम पदार्थ उपस्थित रहता है। और होता क्या है कि उस पेट्रोलियम पदार्थ के निकलने से पहले वहां पर प्राकृतिक गैस उपस्थित उपस्थित रहती है। जो प्राकृतिक गैस होती है वो पेट्रोलियम गैस की तुलना में कुछ अलग गैस होती है। तो ऐसे तेल के कुएं में ऊपर की ओर सामान्यतः प्राकृतिक गैस ही उपस्थित रहती है और प्राकृतिक गैस के साथ साथ बाद में पेट्रोलियम पदार्थ भी आते हैं। लेकिन जब पेट्रोलियम पदार्थों की खोज के संदर्भ में खुदाई करते हैं तो बहुत से स्थान हमें ऐसे प्राप्त होते हैं जहां पर केवल प्राकृतिक गैस ही प्राप्त होती है, वहां पर पेट्रोलियम पदार्थ नहीं उपस्थित होते। अब बात आती है आखिर ये पेट्रोलियम जो प्राकृतिक गैस है वो होती क्या है। पेट्रोलियम जो पेट्रोलियम गैस हमारी होती थी उसकी खास बात क्या होती थी, उसमें मुख्य रूप से ब्यूटेन होता था। लेकिन इस प्राकृतिक गैस में मुख्य रूप से मेथेन होता है। प्राकृतिक गैस जो होती है इसमें मेथेन जो होता है ये पचानवे परसेंट होता है। इसके अलावा प्रोपेन तथा एथेन ये दोनों भी हमको क्या होते हैं, इसी गैस में शामिल होते हैं। अब प्राकृतिक गैस की क्या खास बात है, जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है प्राकृतिक गैस, इसका अर्थ है कि जिस मात्रा में यह अपने हम कह सकते हैं तेल के कुओं से या जो हम खुदाई करते हैं तो चट्टानों के बीच से जिस अवस्था में निकलती है उसी अवस्था में सीधे हम इसको क्या कर सकते हैं, उपयोग में भी ला सकते हैं। इसको किसी परिष्करण की, इसको शुद्धिकरण की, किसी प्रोसेसिंग की आवश्यकता नहीं होती। तो अब एडवांस टेक्नोलॉजी ये आ गई है कि उन तेल के कुओं से जिनमें प्राकृतिक गैस है उनसे सीधे हम क्या करें, बड़े बड़े पाइप डाल करके उन पाइपों के जरिए इस गैस को निकाला जाता है और इसको एज it is क्या किया जाता है, किसी शहर तक पहुंचा करके, और जैसे हमारी पानी की पाइपलाइंस होती हैं उस लाइंस के थ्रू हम क्या कर देते हैं, घरों में इसकी फिटिंग कर देते हैं। तो इस इसलिए इसको कहते हैं प्राकृतिक गैस कहा जाता है, क्योंकि इसको जिस अवस्था में प्राप्त होती है उसी अवस्था में प्राप्त उसी अवस्था में इसका उपयोग भी कर लेते हैं। अब इसकी खास बात क्या है, इसकी खास बात क्या है, वह यह है कि जब इसको हम जलाते हैं, इस एज ए ईंधन इसका उपयोग करते हैं तो इससे प्रदूषण नहीं होता। ये वायु में प्रदूषण को हम कह सकते हैं न के बराबर उत्पन्न करती है। तो इसलिए वर्तमान समय पे इसकी डिमांड भी ज्यादा है। आपने सुना होगा बड़े बड़े शहरों में गैस का उपयोग किया जाता है, सी एन जी। इसकी फुल फॉर्म होती है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, यानी कि संपीड़ित प्राकृतिक गैस। तो वो यही प्राकृतिक गैस है। और आप देख रहे होंगे कि उसको इसलिए बढ़ावा मिल रहा है कि क्योंकि क्या हो रहा है, उससे प्रदूषण घट रहा है। इसलिए बड़े बड़े शहरों में सी एन जी के आप कह सकते हैं पंप्स लगाए जाते हैं। जैसे सामान्य शहरों में पेट्रोलियम और पेट्रोल और डीजल पदार्थों के लिए पंप होते हैं, वैसे वैसे बड़े बड़े शहरों में क्या होते हैं, सी एन जी के पंप होते हैं, जहां पर आप गाड़ियों में सी एन जी भर सकते हैं। और इसका उपयोग करके इसकी भी जो हम कह सकते हैं कि एक ग्राम से जो ऊष्मा उत्पन्न होती है वो लगभग पचास जूल के लगभग ही होती है, पचास किलो जूल के लगभग ही होती है पर ग्राम, जो उसकी ऊष्मीय वैल्यू होती है। इस कारण से कह रहे हैं कि ऊष्मा तो पूरी की पूरी मिल रही है और प्रकृति को भी नुकसान नहीं पहुंचा रही है, इसलिए इस गैस का क्या करा जाता है, उपयोग किया जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या कि जिस अवस्था में ये निकल रही है उसी अवस्था में क्या कर रहे हैं, हम इसको सीधे उपयोग में ला रहे हैं। तो मुझे लग रहा है आपको ये बात समझ में आ गई होगी, प्राकृतिक गैस निकलती वहीं से है जहां से पेट्रोलियम पदार्थ निकलते हैं, उनके ऊपर की सतह पर यही प्राकृतिक गैस क्या होती है, स्थित होती है। तो अब हम अगला समझते हैं जिसे हम कहते हैं तापीय बिजली संयंत्र, संयंत्र, तापीय बिजली संयंत्र। तापीय बिजली संयंत्र का अर्थ है कि अभी तक हम पूरी हमारी चर्चा ये चल रही है कि हमने पेट्रोल निकाल लिया, हमने कोयला निकाल लिया, हमने आ, कोई और दूसरा ईंधन निकाल लिया, और हम कहते हैं इसका इस्तेमाल किया जाता है बिजली के उत्पादन के लिए। तो आखिर किस प्रकार से इसका उपयोग बिजली के उत्पादन में किया जाता है, इस टॉपिक में हम ये समझेंगे। इसके लिए हमने कहा एक हम सबसे पहले ले लेते हैं बॉयलर, इसे हम नाम दे देते हैं बॉयलर। ये हमारा है बॉयलर, ये बॉयलर होता है। इसके अंदर आप कह सकते हो बहुत सारा जल भरा हुआ रहता है, और नीचे की ओर से हम क्या करते हैं कि एक कोई भी ईंधन लगा करके उसकी फ्लेम्स यहां पर इसको गर्म किया जाता है। जब इसको गर्म करते हैं तो ये क्या होगा, वेपराइज हो जाएगा, वेपर्स की फॉर्म में आ जाएगा, यानी कि गैस की अवस्था में आ जाएगा। और ठीक ऊपर वाले इस स्टेज से हम क्या कर लेते हैं, एक पाइप निकाल लेते हैं यहां पर, और इस पाइप को किसी ऐसे सेक्शन में डाल देते हैं जिस सेक्शन में क्या हो, एक टरबाइन लगी हुई होती है। ये इसके इस प्रकार से ब्लेड बने हुए होते हैं, इस प्रकार से ब्लेड बने हुए होते हैं। तो जब यहां से ये ब्लो करती है, ये गैस यहां पर चलती है, तो क्या होता है कि ये पंखे घूमते हैं। इनके पंखों के घूमने से पंखों के सेंटर से जो हमारी एक धुरी होती है या शाफ्ट होता है वह जुड़ा हुआ रहता है हमारे, आप कह सकते हैं डायनामो से जुड़ा हुआ रहता है, या फिर आप कह सकते हैं एक जनित्र से जुड़ा हुआ रहता है, जिसकी हमने पिछले चैप्टर पे चर्चा करी थी, जिसे हम कहते हैं जनित्र। जनित्र मतलब जनरेटर, जो कि विद्युत का क्या कर सके, उत्पादन कर सके, वह जुड़ा हुआ रहता है। ये इसके तार हमने निकाल दिए। और यहां पर ये जो यहां से हम कह सकते हैं वाष्प गई, गर्म वाष्प, वो यहां पर गई, इन्होंने पंखों पर धक्का मारा तो पंखे ऐसे से घूमते हैं, जिसके कारण इसकी शाफ्ट से जुड़ा हुआ जो जनरेटर होता है वो क्या कर देता है, बिजली का उत्पादन करता है। जो ये गैस यहाँ से ठंडी हो जाती है, इस गैस को यहाँ से निकाल करके फिर से क्या कर देते हैं, इसी चैम्बर पे हम वापस डाल देते हैं। ये यहाँ से आकर के फिर इस चैम्बर पे क्या हो जाती है, वापस आ जाती है। तो यह हमारा तापीय बिजली संयंत्र का एक सिंपल सा मॉडल है। क्या क्या इसकी प्रोसेसिंग है ये भी बता देता हूं। नीचे हमने कहा यहां पर ये क्या है, ईंधन है। ईंधन को जलाया जा रहा है, ईंधन द्वारा ऊष्मा का उत्पादन उत्पादन या ऊष्मा उत्पन्न कर की जा रही है, जिससे यहां पर क्या भरा हुआ है, हमने जल भरा हुआ है।
तो जब ऊष्मा इस पे पड़ेगी तो जल क्या करेगा, उबलने लगेगा, उबलेगा तो वाष्प बनेगी, वाष्प में ऊर्जा ज़्यादा होती है तो वाष्प जब यहाँ से जाएगी तो ये तेजी से जाएगी तो इस ब्लेड को क्या करेगी, घुमाएगी। और ब्लेड से मैंने कहा किस पे, जनित्र से जुड़ा हुआ है, तो जैसे जैसे घूमती जाएगी वैसे वैसे यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती रहेगी डायनेमो की हेल्प से। तो यहाँ पर जनित्र से क्या हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है। जितनी भी यहाँ पर भाप ठंडी होती है वो जब इस तली पर आती है तो यहाँ पर पाइप के थ्रू ये दोबारा से क्या हो जाती है, बॉयलर में वापस पहुंच जाती है। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, तापीय बिजली संयंत्र के द्वारा किसी, हम कह सकते हैं, ताप उत्पन्न करके बिजली को उत्पन्न किया जा सकता है। तो मुझे लगता है इतनी समझ में आ गया होगा आपको ये बात। अगला यहीं पर आती है जो हम जीवाश्म ईंधन की बात कर रहे हैं, जीवाश्म ईंधन, क्योंकि अभी तक हमने जितनी भी ये चर्चा करी है, चाहे वो हमने कोयले की बात करी हो, चाहे हमने पेट्रोलियम पदार्थ की बात करी हो, और चाहे हमने प्राकृतिक गैस की बात करी हो, ये सारे हमारे जीवाश्म ईंधन हैं। तो जीवाश्म ईंधनों के कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं, कुछ कमियां भी हैं इनमें। और कमियां क्या हैं, सबसे बड़ी कमी तो यह है कि इनके द्वारा वायु में प्रदूषण बहुत होता है। तो वायु के प्रदूषण को कम करने के लिए अलग अलग प्रकार की हम टेक्नोलॉजी को यूज करके इंडस्ट्री में, कारखानों में उसका उपयोग किया जाता है, जिससे इनसे निकलने वाला जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, आप जानते हैं कि जितने भी हमारे पदार्थ हैं जो जीवाश्म ईंधन से, ये सारे के सारे कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं। और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस आप जानते हैं जो हमारे पृथ्वी पर जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है उसको क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, जिसके कारण हमारे पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है, उससे कई अन्य अन्य प्रकार की क्या हो रही है, समस्या उत्पन्न हो रही है। तो जीवाश्म ईंधन का एक ये ड्रॉबैक है। उसके अलावा ये कार्बन मोनोऑक्साइड कह लीजिए, सल्फर के ऑक्साइड कह लीजिए, कुछ जहरीली गैसें भी उत्पन्न करते हैं, वो भी हमारे पर्यावरण के लिए क्या होती है, नुकसानदायक। क्योंकि ये जब गैसें ऊपर की ओर जाती हैं और ऊपर की ओर से क्या होती है, जब बारिश होती है तो बारिश के साथ ये गैसें नीचे की ओर आती हैं। और इस प्रकार की बारिश को आपको ध्यान हो, कभी आपने शब्द सुना हो जिसे हम कहते हैं अम्ल वर्षा। तो अम्ल वर्षा क्या है, हमने कहा कि जब हम जीवाश्म ईंधन का उपयोग करते हैं, चाहे वो पेट्रोलियम पदार्थ हो, चाहे हम कह सकते हैं कि कोयला हो, जब इनका उपयोग करते हैं तो नीचे की ओर से कुछ जहरीली गैसें वातावरण में चली जाती हैं। और जब ऊपर से बारिश होती है तो वह बारिश के थ्रू ये गैसें बारिश में मिल करके ज़मीन पे आती है। क्योंकि बारिश में जहरीली गैसें होती है इसलिए इनको नाम क्या देते हैं, अम्ल वर्षा। और जब ये ज़मीन पर पड़ती है तो ज़मीन की जो उर्वरक क्षमता होती है उसको घटा देती है, हम कह सकते हैं, और मानव जीवन पर भी क्या करती है, दुष्प्रभाव डालती है। जो हमारे पेड़ पौधे होती है उनको नुकसान पहुंचाती है, फसलों को नुकसान पहुंचाती है ये जो अम्ल वर्षा होती है। तो यदि हम डिफरेंट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें तो जीवाश्म ईंधन से जो प्रदूषण उत्पन्न हो रहा है उसको क्या कर सकते हैं, हम कम कर सकते हैं। उसके लिए डिफरेंट विधियों का उपयोग किया जाता है। तो प्यारे बच्चों, मुझे लगता है आज आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। जो हमने ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों के बारे में चर्चा की है वो आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। पूरा का पूरा चैप्टर थ्योरेटिकल चैप्टर है, आप कॉन्सेप्ट समझते जाइए, व्यवहारिक जीवन में बहुत अधिक उपयोग है। यदि कहीं पर आपको कोई डाउट्स होते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।